रादे रादे भक्तों ब्रत्पर्व कथा चैनल में आप सबी भक्तों का स्वागत हैं भक्तों मेनक मेनकी और गड़ेजी की कानी सुना रहें इस कानी को सुनने से सबी संकत दूर होते हैं भक्तों एक मेनक और मेनकी थे कुए के अंदर रहते थे मेनकी गड़ेजी की बड़ी भक्त थी हमेशा गाती रहती जैगनेश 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 रेवा मता जाकी पार्वती पिता महादेवा अब मेनक को गुसा आता कि तू सुन वाले का नाम दिनवर लेती है मेरा नाम तो कभी जबती नहीं उनमें जगड़ा हो जाता एक दिन एक पनहारी आई उसने पानी भरा अब पानी के साथ में मत्की में एक मेनक मेनकी आ गए उन्हें अपने घर ले गई और जाकर के वो मत् मेनकी के अंडर जलने लगे अब मेरकी ने गाना शुरूगा दिया जैगनेश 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 देवा मता जाकी पारवती पिता महा देवा मेरक कहने लगा कि मेरकी में जल रहा हूं मेरकी ने का में तो नहीं जल रही अच्छा तो तुम मेरी जगह आ जाओ मेरक मेरकी में यहां भी जल रहा हूँ मेंडकी बोली आप गनेजी का नाम जपो आपको जो है सभी कष्ट दूर हो जाएंगे मेंडक में का मैं सून वाले का नाम नहीं लेता पंदु जैसे तेज अगनी लगी अब तो मेंडक में भी का मेंडकी मैं भी गाऊंगा अब मेंडक भी मेंडकी के साथ में आरती गाने लगा जैगनेश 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 देवा मता जाकी पार्वती पिता महादेवा अब उनको जलन सांत हो गई उसी समय गड़े जी बच्छडे का रूप बना के आए और उस मटकी को लात के भागे उच्छते हुए जाकर के उस तलाब में कूद परें जैसे मेरक मेरकी की जान बच गई इस तरह से भक्तों गड़ेजी पर जो विश्वास काते हैं गड़ेजी अपने भक्तों की अवस्य रक्षा काते हैं जैसे मेरक मेरकी की रक्षा करी बैसे कानी कहने सुनने वाल की ईजे